हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आज आप सबका टेस्ट है। आई होप इस MOCK TEST को बहुत अच्छे से दोगे आप। अभी से लेकर जो 90 के 90 मिनट होंगे उनमें आपको ये MOCK TEST देना है। तो आज आप सब उम्मीद है तैयारी करके आए हो, और अगर आपकी तैयारी आधी अधूरी है या कम भी है तो भी क्लास इस सेशन को पूरा देखना और इस टेस्ट को कैसे कंडक्ट करेंगे थोड़ा सा मैं आपको बताता हूं कि किस तरीके से ये टेस्ट कंडक्ट होने वाला है। सबसे पहली बात, मैंने इस टेस्ट में बिल्कुल सीबीएसई के पैटर्न को फॉलो किया हुआ, बिल्कुल सीबीएसई के पैटर्न को। 60 क्वेश्चंस रखे हैं। इन 60 क्वेश्चन में से you have to attempt, you have to attempt only 50। आपको ओनली 50 क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने हैं, लेकिन डायरेक्ट 60 में से 50 नहीं, सेक्शन वाइज। तो वो बात आगे करूंगा मैं। इन 60 के 60 क्वेश्चन को बनाते वक्त मैंने सिर्फ दो चीजों को माइंड में रखा है, क्योंकि ये MOCK TEST आखिरी नहीं है, एक MOCK TEST और आएगा एडवांस लेवल का जो बिल्कुल बोर्ड एग्जामिनेशन से रिलेटेड होगा। मैं कह सकता हूं कि उसमें से काफी क्वेश्चंस फंस जाएंगे आपके, ठीक है, या सिमिलर क्वेश्चन फंसेंगे। अभी मैंने जो मेरा मेन मोटो था इन 60 क्वेश्चन को रिवाइज करने का, सबसे पहली बात आपका पैटर्न जान लो, आपकी एग्जामिनेशन में पैटर्न किस तरीके से पूछा जाता है। दूसरी बात, आपका पूरा का पूरा कंप्लीट सिलेबस एक क्विक Revision हो जाएगा कि आप आराम से पूरे के पूरे सिलेबस का अच्छे से Revision हो जाएगा इन 60 क्वेश्चन से, एक हैबिट हो जाएगी और पता चल जाएगा कितने मिनट आपको लगते हैं इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। आपके पास ओएमआर शीट अगर है तो अच्छी बात है, अदरवाइज आप एक से लेकर ऐसे करके पूरे 60 तक नंबरिंग कर लो। लेकिन जब आप 60 तक नंबरिंग करोगे तो एक से लेकर 24 तक में एक लाइन छोड़ देना, एक दो लाइन छोड़ देना, फिर 48 में एक दो लाइन छोड़ देना। नंबरिंग करते करते 1 2 3 4, 24 के बाद एक लाइन छोड़ देना, 48 के बाद एक लाइन छोड़ देना। इस पहले 24 में से आपको सिर्फ 20 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, एनी 20, तो आप 4 क्वेश्चन तक छोड़ सकते हो, ठीक है। बाकी इस 48 में से भी आपको 20 क्वेश्चन करने हैं क्लास, बाकी जो बचे हैं क्लास 60 तक में, यानी 12 क्वेश्चन बचेंगे, उनमें से 10 करना है। तो यानी कि पहले 24 में से कोई भी 20 कर लो आप, दूसरे 48 में से कोई भी 20 कर लो, दूसरे 24 में से कोई 20 कर लो, और 60 तक में क्लास आपको 10 करना है। यानी कि आप इन्हीं 24 में 4 क्वेश्चन को छोड़ोगे। अगर सर हम नहीं छोड़ते 24 कर देते हैं तो, तो पहले 20 काउंट कर लिए जाएंगे। अगर सर 25 कर दिया, 24वां गलत है, 25वां सही है, तो क्या मिलेगा? नहीं मिलेगा, बिकॉज पहले 24 काउंट होंगे। तो पहले 24 जो है क्लास वो काउंट होंगे। तो इस तरीके से पहले 20 करना, फिर क्लास आप 20 करना, अभी इनमें से 20 करना, बाकी इसमें से क्लास जो है आपको 10 करने हैं। तो ऐसा मत सोचो हम सारे कर ले, नहीं, सिर्फ सही करना, यानी सारे तुम्हें आते हैं तभी तुम छोड़ देना, रिस्क में फंस जाएगी बात, ध्यान। ऐसा नहीं होगा कि आप 24 में 24 कर लो और उसमें से बेस्ट 20 जो सही 20 है वो ले लेगा, नहीं, क्लास कंप्यूटर से चेक होगा, पूरा पैटर्न इस तरीके से क्लास सेट है ऑलरेडी। इसमें से 20, इसमें से 20, इसमें से 10, 50 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं। टाइम 20 मिनट का रीडिंग करने का मिलेगा, जो मैं अभी नहीं दूंगा आपको। रीडिंग करने के लिए तो पेपर देना पड़ेगा ना पूरा आपको, तभी रीडिंग करने का टाइम नहीं दूंगा, बट मैं आपको बताऊंगा जरूर बिफोर एग्जाम, पेपर से पहले लास्ट मिनट ट्रिप जो, लास्ट मिनट टिप जो मैं देता हूं उसमें बताऊं किस तरीके से इन 20 मिनट का यूटिलाइज करना है। फिलहाल आपके पास 90 मिनट्स हैं और देखना, मुझे कमेंट करके बताना कि आपका स्कोर कितना आता है, ठीक है। तो चलो क्लास लेट्स बिगिन करते हैं स्टार्ट। यहाँ पे 40 नंबर का है पूरा का पूरा टेस्ट ये।
इंस्ट्रक्शंस मैंने सारे लिख दिए हैं। सेक्शन ए में 24 क्वेश्चन है, 20 करने हैं, बी में 24 20 कर रहे हैं, सी में क्लास 12 है, ओनली 10 करना है। और हर क्वेश्चन इक्वल मार्क का है, तो मतलब हर क्वेश्चन जो होगा 50 क्वेश्चन है तो हर एक क्वेश्चन जो है 0.8 मार्क्स का होगा। और लास्ट में तुम्हारे जितने भी क्वेश्चन सही होंगे उसको 0.8 से मल्टीप्लाई कर देना। चलो क्लास सेक्शन ए में पहले घुसते हैं, इंस्ट्रक्शन समझा दिया है और ऑल द बेस्ट मेरी तरफ से क्लास। और इस टेस्ट को पूरा अटेम्प्ट करना, और अगर अच्छा लगे कुछ सीखने को मिले नए नए क्वेश्चंस तो सारे दोस्तों को शेयर करना। इनके अंदर मैंने क्वेश्चंस वही रख रखे हैं फिलहाल, क्योंकि पहला मॉक दे रहा हूँ क्लास में यहाँ पे, बिफोर एग्जाम पहला मॉक है, तो आप लोगों को जो भी मैंने पढ़ा रखा है क्लास उसके अंदर से क्वेश्चन आसान है, हो जाएगा आराम से, ठीक है। चलो ऑल द बेस्ट. 20 क्वेश्चन है, आपको 20 क्वेश्चन करने हैं 24 में से। सबसे पहला question, which of the following system is followed by Reserve Bank of India for issuing currency. देखो अब यहाँ पे जो टेस्ट चल रहा है क्लास आपका, वो एक वीडियो के थ्रू मैं आपको टेस्ट दे रहा हूं, तो आप वीडियो को पॉज करना, ठीक है, और 1 से 2 मिनट का टाइम आप ले सकते हो, 1 टू 2 मैक्सिमम 1 से 2 मिनट का टाइम लेकर क्लास आप वीडियो को पॉज करो, फिर आंसर दो। मैं यहाँ पे हर एक क्वेश्चन के बाद अगर 1-2 मिनट वेट करूंगा आपके लिए तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसको देखने में आपको समस्या होगी। तो बस जैसे मैं वीडियो डिस्प्ले करूँ मैं हट जाता हूँ, आप साइड से देख के क्वेश्चन आराम से टिक करके फिर वीडियो प्ले करके आगे चला करो। बस ध्यान रखना कि इस वीडियो को आपने 90 मिनट ही देखना है। तो अभी अपनी घड़ी देख लो क्लास कितना टाइम अभी हो रहा है, तो उससे 90 मिनट तक यानी 1.5 घंटे तक ही बस आपको देखना है वीडियो, उसमें ही सारे क्वेश्चन कर रहे हैं और आई होप आप उससे पहले ही कर लोगे बड़े आराम से, ठीक है। और मैं तुम्हें सारे क्वेश्चन बताऊंगा, तुम उसमें से बस अपने जो करेक्ट 24 है उनको अटेम्प्ट करना। तो पहला आंसर है क्लास आपका ए, मिनिमम रिजर्व सिस्टम 1956 में आया गया आरबीआई द्वारा, जिसकी वजह से क्लास जो नोट छपता है वो इसी बेसिस पे आरबीआई नोट इशू करती है। सेकंड है राइट द करेक्ट पेयर, आपको करेक्ट पेयर को फाइंड आउट करना है, वीडियो पॉज करो और आंसर दो उसका क्या होगा। रेवेन्यू बजट, तो रेवेन्यू बजट जो है असेट लायबिलिटी अकाउंट नहीं होता, गलत है पहला, ठीक है। Capital budget it shows the current receipt and कर, ये भी गलत है class. Deficit it is the budget when expenditure exceed the revenue, जब एक्सपेंडिचर एक्सीड कर जाए, जब आपके खर्चे ज्यादा हो जाएं तो क्लास इस सिचुएशन में आपका होता है deficit budget. When it is a budget in which expenditure exceed, expenditure ज्यादा है रेवेन्यू से। और चौथा क्या है class, balance budget, it is a budget in which capital receipts are equal to capital expenditure, तो ऐसा तो नहीं होता बैलेंस बजट में। सही आंसर है क्लास सी, यानी कि सी ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल करेक्ट है। सेकंड क्वेश्चन का आपका ऑप्शन नंबर सी है, ठीक है। 24 क्वेश्चन ही, 24 में से बीसी करना है, ध्यान रखना, 20 ही आपको करना है। थर्ड क्वेश्चन, पॉज करो वीडियो और आंसर दो। बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन मैंने रखे हैं पहले, कुछ अच्छे क्वेश्चन भी रखे हैं क्लास, कुछ सिंपल भी, कुछ क्लास टफ क्वेश्चन भी रखे हैं मैंने। Which of the following is not a method of privatization? I hope आपने वीडियो पॉज करके आंसर देना स्टार्ट कर दिया होगा, अपनी कॉपी में ओएमआर शीट पे फिल जरूर कर देना। तो कौन सा क्लास डिसइन्वेस्टमेंट तो है, sale of PSU to private sector है, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ पीएसयू एक ही बात है, sale of PSU to government, यार पब्लिक सेक्टर सरकार को नहीं बेचती, सरकार जो है वो प्राइवेट को बेचती है, तो ये डी ऑप्शन गलत है। पॉज करो वीडियो, फोर्थ क्वेश्चन का आंसर दो।
Choose the incorrect statement from the given below. Incorrect statement बताना है, पॉज करो और आंसर दो इसका। तो दे दिया होगा आप लोगों ने। Government budget is annual statement of income expenditure of government of current fiscal. तो गवर्नमेंट बजट जो है एक एनुअल स्टेटमेंट है ऑफ इनकम। देखो बजट में इनकम एंड एक्सपेंडिचर नहीं लेते। Prepared all all level of, ये सही है क्लास, ये सही है। अच्छा इनकरेक्ट बोल रहा है ना, annual statement of income and expenditure, सही तो है क्लास, ये भी सही है, ये भी सही है। इनकम एक्सपेंडिचर ही लेते हैं, मैं फॉरेन एक्सचेंज समझ रहा था। बजट में तो इनकम एक्सपेंडिचर ही लेते हैं, हमारा साल भर में क्या कमाई होने वाली है, साल भर में हमारे क्या खर्चे होने वाले हैं। Government through its budget try to minimise income equal, ठीक है। Fiscal policy of government include tax and fiscal policy में बोरोइंग्स आता है, टैक्स नॉन टैक्स ये सब चीजें नहीं आती, तो आप टिक करो एक क्लास, इसका डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। Green revolution introduced during the planning process was 1960s में ग्रीन रेवोल्यूशन आया, तो वो बेसिकली किस चीज के लिए था? वीट राइस के लिए, सीरियल्स और पल्सेस के लिए, या कॉटन और जूट, या जवार और बाजरा के लिए। सही आंसर है क्लास वीट एंड राइस, यानी कि फिफ्थ क्वेश्चन का ए ऑप्शन करेक्ट है, यानी कि ग्रीन रेवोल्यूशन जो आया वो वीट एंड राइस के लिए ही आया। Six question, surplus in BOP arises when. BOP का सरप्लस कब अराइज होता है? वीडियो पॉज करो और आंसर दो। Surplus in BOP arises when, तो सरप्लस कब होता है? जब रिसीट्स ज्यादा होती हैं, किससे? एक्सपेंडिचर से। तो आप देखो क्लास कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, तो रिसीट ज्यादा होती है क्लास एक्सपेंडिचर से। और ऑटोनोमस, मैं बता दूं क्लास आपको थोड़ा सा, अगर आपको याद ना हो, मैंने एक बार डिस्कस भी किया था, ज्यादा डीपली नहीं आएगा, बट, uh, ऑटोनोमस ट्रांजैक्शन, साल भर में जो ट्रांजैक्शन करते हैं प्रॉफिट मोटिव, uh, मेकिंग के लिए, उसको बोलते हैं ऑटोनोमस ट्रांजैक्शन। और लास्ट में बीओपी अगर बैलेंस ना हो तो उसे बैलेंस करने के लिए जो ट्रांजैक्शन करते हैं उसे बोलते हैं एकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शन। तो ऑटोनोमस देखना होता है, नॉर्मल जो ये जो एकोमोडेटिंग होता है ना, वो बैलेंस ऑफ पेमेंट को बराबर करने के लिए होता है। अगर बैलेंस ऑफ पेमेंट बराबर नहीं है तो एकोमोडेटिंग या बिलो द लाइन आइटम होता है, इससे बराबर करते हैं। बट यहाँ पे सही आंसर है क्लास बी, ऑटोनोमस ट्रांजैक्शंस जो है या ऑटोनोमस रिसीट जो है वो ज्यादा होगा। अगर कोई क्वेश्चन टफ लग रहा है तो प्लीज अटेम्प्ट मत करना, उसको छोड़ देना, क्योंकि 24 में से 20 ही क्वेश्चन आपको करने हैं, इस हिसाब से आप क्लास मार्किंग देना खुद को। सो सी बी ऑप्शन जो है वो करेक्ट है क्वेश्चन नंबर 6 का। The government has a revenue deficit, it gets finance by, पहले भी करा रखा है क्लास आपको कि बजट का जो रेवेन्यू डेफिसिट है वो कैसे फाइनेंस होगा, बोरोइंग से, डिसइन्वेस्टमेंट से, टैक्स रेवेन्यू से या इनडायरेक्ट टैक्सेस से। तो वीडियो पॉज करो, सही आंसर दो। आई होप आप लोगों ने आंसर दे दिया होगा। तो सही आंसर है क्लास इसका डिसइन्वेस्टमेंट और बोरोइंग्स, इनसे ही कर सकती है, पहला दूसरा, यानी सी ऑप्शन करेक्ट है। सीबीएसई के सैंपल पेपर में भी क्वेश्चन है क्लास, यानी कि सेवंथ क्वेश्चन का C option is correct. Eighth question, dash was the predecessor of organisation to the World Trade Organization. तो 1995, 1 जनवरी 1995 को डब्ल्यूटीओ आया, 1948 का एक्ट है, GATT, general agreement on tariff and trade. तो कौन सा ऑप्शन सही है क्लास थ्री? डब्ल्यूटीओ किससे बना है क्लास? डी ऑप्शन, यानी गैट, GATT से बना है, अ, डब्ल्यूटीओ। वीडियो पॉज करो, आंसर दो क्लास, आपको ही आंसर देना है इसका। और पूरे 60 क्वेश्चन तक टिक के ईमानदारी से आपने करना है। और ऐसे ही और टेस्ट लेके आऊंगा, अगर आपको अच्छा लगा, आपने सपोर्ट दिखाया तो जरूर ऐसे ही और टेस्ट भी आएंगे आपके। इको में छुट्टियां कम है तो इसलिए थोड़ा सा मैं इको को भी प्रायोरिटी दे रहा हूं साथ साथ में।
इफ टोटल डिपॉजिट, जो टोटल डिपॉजिट है वो बीस हजार है, लीगल रिजर्व रेशियो फोर्टी परसेंट, तो डिपॉजिट मल्टीप्लायर का फॉर्मूला होता है one upon forty into hundred, that is two point five times, ढाई गुना। तो इनिशियल डिपॉजिट जो भी है उसका ढाई गुना जो होगा वो कितना होगा क्लास, बीस हजार होगा। तो किसका ढाई गुना बीस हजार होगा, तो आप टू बीस हजार को टू पॉइंट फाइव से डिवाइड दे दो, पच्चीस, ये आठ, आठ हजार, तो यानी कि आठ हजार आपका आ जाएगा डी, डी ऑप्शन करेक्ट है। और आठ हजार का ढाई गुना देख लो ना आप, बीस हजार ही बन रहा है, तो यानी कि नाइन्थ क्वेश्चन का डी ऑप्शन करेक्ट है। Tenth question, tenth question class check करो। तो मेरी सलाह होगी कि अगर मैं अब आपको डिटेल में बताऊंगा प्लानिंग हमारी क्या रहने वाली है बोर्ड एग्जामिनेशन स्ट्रेटेजी को लेकर, लेकिन अगर कोई भी असर्शन रीजन तुम्हें थोड़ा सा भी मुश्किल लग रहा है तो छोड़ सकते हो आप, चार क्वेश्चन आसानी से छोड़ सकते हो। तो ऐसा मत सोचना सारे कर ले कोई फायदा नहीं होगा, चार क्वेश्चन समझ लो छोड़ ही देने हैं आपको। तो इसीलिए क्लास यहाँ पे बहुत आसान हो जाएगा, जो असर्शन रीजन आपको टफ लगे आप you can skip that, okay. पर सारे नहीं कि सारे स्किप करने लग गए तो क्वेश्चन कम पड़ जाएंगे फिर। Human capital formation implies the development of ability and skills among the population of the country, correct है बिल्कुल। कैपिटल फॉर्मेशन, ह्यूमन कैपिटल, जो formation of human capital is a long term and continuous process, ये लॉन्ग टर्म है और कंटीन्यूअस प्रोसेस, दोनों स्टेटमेंट ठीक है, लेकिन यार इस चीज का कोई रीजन नहीं है। दोनों स्टेटमेंट ठीक है, ह्यूमन कैपिटल से ऐसा होता है, अच्छा ह्यूमन कैपिटल से ऐसा होता है, बट ये इसका कोई कारण थोड़ी है। दोनों स्टेटमेंट ठीक है क्लास, तो इस कारण नहीं है। Both assertion A and reason R are true and R is not the correct explanation of A, तो यानी जो रीजन है वो इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। सो टेंथ क्वेश्चन का बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। Eleven, choose the correct statement from the given below. Correct statement आपको बताना है। Commercial bank create credit out of primary deposit, money multiplier is directly related to legal reserve ratio, central bank of the country is not authorised to maintain foreign exchange reserve, all of the above. यार देखो कहीं भी अगर ऑल ऑफ द अबव रहता है ना तो आपको ऑल ऑफ द अबव पे टिक करना है, ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको all of the above tick करना है। हाँ बट कहीं ना कहीं क्लास आपने ध्यान रखना है, कहीं ना कहीं आपने ये ध्यान रखना है कि ज्यादा अगर दो भी सही है इसमें से, जैसे आपको पता है पहला भी सही है, वैसे तो तीनों ही सही है, ये भी सही है, तो यहाँ पे मनी मल्टीप्लायर जो है ना वो डायरेक्टली लीगल रिजर्व रेशियो जो है, अच्छा money multiplier is directly related to legal reserve ratio, तो मनी मल्टीप्लायर जो है वो directly related to legal reserve ratio होता है या inversely related to legal reserve ratio होता है, ये बताओ। जो मनी मल्टीप्लायर है वो directly related to legal reserve ratio होता है या inversely related to legal reserve होता है, ये बताओ जरा। तो ये जो मनी मल्टीप्लायर है वो तो directly related to legal reserve ratio नहीं होता ना, इनवर्सली होता है, तो ये तो गलत है। Central bank of a country is not यार ऑथोराइज है वो, तो ये भी गलत है। तो ऐसा नहीं है कि आप ऑल ऑफ दीज पे टिक कर दोगे, इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, यानी कि जो पहला ऑप्शन है वो इसमें बिल्कुल करेक्ट है, कमर्शियल बैंक प्राइमरी डिपॉजिट से ही करता है, बाकी मनी मल्टीप्लायर का इनवर्स रिलेशनशिप होता है और सेंट्रल बैंक फॉरेन एक्सचेंज को रखता है अपने पास, तो ये इसका ए ऑप्शन पे टिक करना, जिसका इलेवंथ का ए है वो सही है। ऑल ऑफ दीज पे हमेशा टिक मत करना जहां पे ऑल आ जाए तो।
Import of goods and services raise dash, जब हम बाहर से सामान इंपोर्ट करते हैं, खुद ही बताओ क्लास, मेरे आंसर देने से पहले वीडियो पॉज कर लो अगर आपको टाइम लग रहा है तो। और मैं कह सकता हूँ आप आराम से एक घंटे के अंदर पूरा पेपर फेंक दोगे करके, एक घंटे के अंदर फेंक दोगे पूरा पेपर यार, डेढ़ घंटा तो बहुत ज़्यादा और बीस मिनट पढ़ने के लिए भी है। तो इको में तो कोई दिक्कत है ही नहीं, और ऐसा करा रखा है क्लास और ऐसा आगे भी कराऊंगा, इको में तो आग लगा दोगे आप। बाकी सब्जेक्ट का देख लो आप, अकाउंट इको बीएसटी मेरे पे छोड़ दो, हिंदी फिजिकल ये सब देखो, मैथ्स। इंपोर्ट, भैया बाहर से अगर हम खरीदेंगे तो हम क्या करेंगे, हमें डॉलर चाहिए होगा, बाहर से खरीदने के लिए डॉलर चाहिए होता है। डिमांड करते हैं हम लोग कि यार मुझे बाहर से कुछ खरीदना है तो I want dollar ताकि मैं बाहर पेमेंट कर सकूं उनकी करेंसी में। और जब हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर रहे होते हैं डॉलर सप्लाई होती है, तो sources of demand for foreign exchange, sources for supply foreign exchange करा रखा है मैंने। दुनिया का सबसे आसान क्वेश्चन है जिसे मैंने कम से कम दस बारह बार करा दिया होगा, कम्युनिटी टैब पे भी क्वेश्चन रिपीट करता रहता हूँ। तो कई क्वेश्चन रिपीट होते हैं तो ये मत सोचा करो सर ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, अरे भैया ये बार बार रिपीट इसलिए हो रहा है ताकि आप याद रखो। हर कोई एक बच्चे जैसा टैलेंटेड नहीं होता, कई बच्चे इसी क्वेश्चन को चार बार देखने के बाद भी गलत करके आते हैं। तो जो अच्छे अच्छे क्वेश्चन होते हैं मैं चाहता हूँ उनको बार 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 आपके सामने कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से किसी ना किसी मीडियम से आता रहे। तो मनी सप्लाई कैसा कॉन्सेप्ट है, स्टॉक या फ्लो? भैया मनी सप्लाई किस कैसा कॉन्सेप्ट है, stock as a point of time देखते हैं, पॉइंट ऑफ टाइम, पब्लिक का पैसा, इंटरबैंक डिपॉजिट को नहीं लेते। Balance of payment of a country record dash for a fiscal year, balance of payment क्या रिकॉर्ड करता है? पॉज करो video class, sample paper question है, कई बार पहले ही बनवा चुका हूं आपको, बताओ क्या रिकॉर्ड करता है? इनकम एंड एक्सपेंडिचर रिकॉर्ड करता है, इनफ्लो आउटफ्लो फंड रिकॉर्ड करता है, या इनफ्लो आउटफ्लो फॉरेन एक्सचेंज? तो सही आंसर है क्लास फोर्टीन का सी, यानी कि ये रिकॉर्ड करता है कि कंट्री में इनफ्लो आउटफ्लो कितना हो रहा है फॉरेन एक्सचेंज का। सो फोर्टीन क्वेश्चन का option number C is absolutely correct. Fifteen question, choose the correct pair from the given below. Correct pair आपको बताना है क्लास यहाँ पे, column first column second. Borrowing from IMF, IMF से आपने जो बोरो किया है, borrowing from IMF, construction of school building, taxes collected from public, purchase of metro coaches. तो आप बताओ कौन सा करेक्ट पेयर है? Borrowing of IMF revenue receipt तो नहीं होता, borrowing is capital receipt, construction of school building is capital expenditure, correct है। टैक्सेस रेवेन्यू रिसीट होता है, purchase of metro capital expenditure होता है। सो बी ऑप्शन करेक्ट है क्लास, कि बी बिल्कुल सही है कि अगर हम स्कूल बिल्डिंग बनवाते हैं तो ये एक तरीके का कैपिटल एक्सपेंडिचर है। Dash transactions are undertaken to cover the deficit of surplus on BOP. अभी थोड़ी देर पहले ही डिस्कस किया था मैंने कि अगर बीओपी में कोई सरप्लस है या कोई डेफिसिट है तो उसे कवर करने के लिए कौन से ट्रांजैक्शन किए जाते हैं। Dash transactions are undertaken to cover the surplus और डेफिसिट इन बीओपी। तो सही आंसर बताओ क्लास, आप वीडियो पॉज करो, आप अपने आप आंसर दो, टाइम लेके आराम से, आप लगभग दो मिनट से डेढ़, एक डेढ़ दो मिनट ले सकते हो, और आपको आता अगर है क्वेश्चन तो इतनी देर में बन जाएगा क्वेश्चन आपसे पक्का, नहीं आता तो क्लास एक घंटे में भी नहीं बनेगा। सही आंसर है क्लास एकोमोडेटिंग। तुक्का भी कैसे मारना है क्लास, उसका भी ट्रिक मैं सिखाऊंगा आपको, तुक्का कैसे मारना होता है।
Import of machinery is recorded in dash account and borrowing from abroad is recorded in dash account. अगर हम बाहर से मशीन को इंपोर्ट कर रहे हैं, मशीन इंपोर्ट कर रहे हैं, तो बेटा देखो मशीन इज गुड्स, तो गुड्स जो है वो करंट अकाउंट में आता है, और बोरोइंग इज क्लास क्या है, बोरोइंग, बोरोइंग लोन है, लोन कैपिटल है, तो पहला आएगा करंट, दूसरा कैपिटल, तो पहला करंट है दूसरा कैपिटल है, यानी ये ऑप्शन करेक्ट है 17 का। मशीन असेट नहीं मानेंगे क्लास, मशीन एक गुड्स की तरह ही है, टेंजिबल। हाँ, अगर कंपनी खरीद रहे हो, कंपनी में कोई मशीन है, इन्वेस्टमेंट खरीद रहे हो, तो वो कैपिटल है। हाँ, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है क्लास, ये सीबीएसई के सैंपल पेपर जैसा है, बट सीबीएसई के सैंपल पेपर का क्वेश्चन ये नहीं है, तो आप उसको गलत जज मत कर लेना और ऑप्शन सही से पढ़ के आंसर देना क्या है। वीडियो पॉज करो, क्वेश्चन पढ़ो और आंसर दो, फिर मैं बताता हूँ आपको कैसे करना है। Suppose that the balance of trade exhibits a deficit of 20,000, balance of trade में डेफिसिट है 20,000 का। The import of merchandise of nation is double the export of merchandise, जो इंपोर्ट है वो डबल है क्लास किससे, एक्सपोर्ट से। The value of export would be, तो आपको एक्सपोर्ट की वैल्यू पूछी है कि एक्सपोर्ट कितना होगा, the value of export would be, तो एक्सपोर्ट जो है वो आपका कितना होगा। ध्यान सुनना क्लास मेरी बात, एक्सपोर्ट निकालने के लिए। तो डेफिसिट है यानी कि इंपोर्ट ज़्यादा है, ठीक है, इंपोर्ट जो है वो डबल है, ठीक है, इंपोर्ट जो है वो डबल है किससे, एक्सपोर्ट से। और आगे लिखा है और द वैल्यू ऑफ एक्सपोर्ट, तो अगर एक्सपोर्ट 30 है तो इंपोर्ट 60 ले लेंगे हम, तो ये तो माइनस का 30 गलत हो जाएगा। अगर एक्सपोर्ट 40 है तो हम इंपोर्ट कितना ले लेंगे, डबल ले लेंगे, यानी कि 80, तो 40 में से 80 गया तो माइनस 40, आंसर तो 20 आना चाहिए। अगर ये 20 से डबल ले लेंगे 40, और अब अगर हम एक्सपोर्ट से इंपोर्ट घटाते हैं तो हमारा डेफिसिट यानी माइनस ट्वेंटी आ रहा है, तो सी ऑप्शन करेक्ट है। 18 क्वेश्चन का जो सी ऑप्शन है वो अब बिल्कुल करेक्ट है, आप 18 पे सी पे टिक करोगे, 18 क्वेश्चन का जो सी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है। आगे क्लास बात समझ यहाँ तक, तो 18 क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट है क्लास, आप 19 क्वेश्चन देखो। The government of India is decide to vaccinate the population, तो इंडिया जो है वो वैक्सीनेट कर रहा है लोगों को, ये किस टाइप का एक्सपेंडिचर है, रेवेन्यू, कैपिटल और क्लास किस तरह का एक्सपेंडिचर होगा बताओ क्लास। अगर गवर्नमेंट वैक्सीनेट करने की सोच रहा है लोगों को कि भैया वैक्सीनेशन किया जाए लोगों का, तो ये किस तरह का एक्सपेंडिचर होगा? ऑब्वियस है क्लास, ये रेवेन्यू नेचर एक्सपेंडिचर होगा। ये क्या होगा, रेवेन्यू नेचर, सरकार का खर्चा है, ये कमाई नहीं है, तो ये कैसा एक्सपेंडिचर है, रेवेन्यू नेचर एक्सपेंडिचर। तो 19 का क्वेश्चन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है। चलो 20 क्वेश्चन में match the following the given respective implications, तो आपको कॉलम 1 कॉलम 2 को देखकर आपने मैच करना है, तो फटाफट जरा कोशिश करो मैच करने की कि कौन सा इसके अंदर सही ऑप्शन होने वाला है। वीडियो पॉज करो, मैच करो, टिक करो, बनाओ अपने आप। माइग्रेशन, तो माइग्रेशन का मतलब होता है ब्रेन ड्रेन, लोग छोड़ के चले जाते हैं अपने देश से, बाहर देश को सर्व करते हैं, ज़्यादा पैसा मिलता है इसलिए। Low level of academic standard से क्या होगा, रिक्वायर्ड स्किल और एकेडमिक स्टैंडर्ड जो है उनमें डिफरेंस आ जाएगा। पॉपुलेशन हाई ग्रोथ रेट अगर होगा तो पर कैपिटा इनकम ग्रोथ जो है वो कम हो जाएगा। Lack of proper man power planning, अगर मैन पावर की एम्प्लॉय की प्लानिंग सही से नहीं करी तो imbalance between demand and supply of human resource, human resource में इंबैलेंस हो जाएगा। पहले का थर्ड, पहले का थर्ड एक ही ऑप्शन में है, तो आप बी देखते टिक कर देना। अगर पहले का थर्ड तुम्हें किसी ऑप्शन में मिल जाए यानी कि एक आपको मिल गया और आपको पता पहले का थर्ड बिल्कुल ट्रू है, तो आप ए पे बी पे टिक कर सकते हो बिना आगे पढ़े। लेकिन फिर भी मेरी सलाह यही रहता है पढ़ लिया करो। क्या बी का भी फोर्थ दे रखा है, बी क्योंकि कई बार ना, कई बार हमको लगता है कि ये सही है लेकिन वो होता नहीं है, इसीलिए आप आगे पढ़ना। बी का फोर्थ हाँ ठीक है, सी का फर्स्ट है क्या, हाँ ठीक है, डी का सेकंड है ठीक है, यानी आप तो पक्का सही है कि बी ही करेक्ट आंसर होगा। दो स्टेटमेंट दिया गया है, आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो प्लीज जरा रीड करो और कोशिश करो कि बता पाओ आप। अब budget is prepare by state government. यार स्टेट गवर्नमेंट जो बजट बनाता है उसे यूनियन नहीं कहते, सेंट्रल गवर्नमेंट जो बजट बनाता है उसे कहते हैं union budget. Budget always represent estimated value of receipt and expenditure. सही है क्लास, बजट तो हमेशा एस्टिमेटेड वैल्यू ही बताता है सरकारी कितनी कमाई होने वाली है, सरकार कितने खर्चे होने वाले हैं। Statement two is true and B, statement two is true and one is incorrect. देखो आपने मुझसे पढ़ रखा है, आपकी प्रिपरेशन अच्छी हो रखी है, तो ऑब्वियस आपको आसान लग रहा होगा, लेकिन ऐसा नहीं कि पेपर बहुत आसान है। हाँ मैं ये रखूंगा इजी और मॉडरेट के बीच में बनाया मैंने क्लास, क्योंकि I don't want to lose your confidence. आपका कॉन्फिडेंस लूज नहीं करना चाहता। धीरे धीरे क्लास एटलीस्ट आप साठ क्वेश्चन बनाओ का मजा आने लगे पढ़ने में, फिर धीरे धीरे बीच में डालेंगे ना क्लास खतरनाक क्वेश्चंस, पर ऐसा नहीं कि सीबीएसई हमेशा खतरनाक क्वेश्चन ही डालता है, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ क्वेश्चंस में अच्छे हैं क्लास, आपको नए नए सीखने को चीज़ें मिलती हैं। मेरा एक मेन पर्पस था कि आपका पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाए, बस पूरा सिलेबस आपका एक बार क्विक Revision हो जाए और पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है वो थोड़ा सीख जाओ आप, ताकि एग्जामिनेशन में झटका ना लगे, एकदम ना शौक ना लगे। Which the following is not related to agriculture marketing? Agriculture marketing के अंदर क्या होता है, गैदरिंग करते हैं क्लास, प्रोडक्ट को क्लास हम लोग क्या करते हैं, ग्रेडिंग करते हैं, डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, स्टोरेज करने की बात करते हैं, तो कौन सा नहीं है? क्रेडिट। तो ये जो क्रेडिट है ना वो नहीं है, बी ऑप्शन गलत है। ये क्रेडिट जो है वो रूरल क्रेडिट के अंदर आता है, ना कि एग्रीकल्चर मार्केटिंग के अंदर। मैंने बहुत अच्छे से आपको पढ़ा रखा है। दो आपको दे रखा है असर्शन रीजन, पढ़ो जरा और बताओ क्लास की कौन सा सही है। Cooperative marketing is an effective way of the removing middle man. Cooperative market marketing जो है एक अच्छा तरीका है मिडिल मैन को रिमूव करने का, and giving farmers a fair price. Reason, regulated market gives the farmer a protective environment from various form of manipulation. यार ये पहला स्टेटमेंट जो है कोऑपरेटिव मार्केटिंग, ये एक अच्छा तरीका है मिडिल मैन को हटाने का और आप फार्मर्स को फेयर प्राइस देने का, सही है बिल्कुल। और दूसरा भी सही है कि रेगुलेटेड मार्केट से क्या होगा, फार्मर प्रोटेक्ट रहेगा और मैनिपुलेशन वो नहीं कर पाएंगे, जो बड़े ट्रेडर्स होते हैं वो नहीं कर पाएंगे। लेकिन यार ये इसका कोई कारण लग रहा है कि कोऑपरेटिव मार्केट में ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये रेगुलेटेड मार्केट है? नहीं यार, ये दोनों अलग अलग चीज़ें, ये कोऑपरेटिव मार्केटिंग का पॉइंट है, रेगुलेटेड मार्केट का पॉइंट है, दोनों अलग अलग चीज़ें। सो हम कहेंगे कि दोनों स्टेटमेंट सही है, but R is not the correct explanation of A. तो आर है वो ए का करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। ट्वेंटी फोर, चलो बताओ, बता दोगे आसानी से। ट्वेंटी फोर जो है आपको बताना है कि कौन सा पेयर इनकरेक्ट है, सही पेयर नहीं, इनकरेक्ट पेयर बताना। और इस चौबीस तक ही तुम्हें बारह बीस क्वेश्चन करने थे। I hope आपने इन चौबीस के अंदर से बीस क्वेश्चन बना लिए होंगे।
24 के अंदर से उम्मीद है कि आपने 20 क्वेश्चन बना लिए होंगे। डीवैल्यूएशन ऑफ रुपी जो है वो क्लास कौन सा रिफॉर्म है? फॉरेन एक्सचेंज रिफॉर्म है, तो ये सही है, इनकरेक्ट बताना है। टैक्स रेट टैक्स ठीक है, सी गलत है यार। प्राइवेट सेक्टर बैंक किस रिफॉर्म में आता है? फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स में आता है। Change in role of RBI भी फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स में आता है, तो, तो गलत है सी ऑप्शन। तो पूछा था कौन सा गलत है, तो सी ऑप्शन। अब सेक्शन बी जो है इसमें आपको 24 में से 20 क्वेश्चन करने हैं। सेक्शन बी में 24 में से तुम्हें कितने क्वेश्चन करने हैं क्लास? 20 क्वेश्चन करने हैं। तो जरा चेक करो, 24 में से 20 क्वेश्चन करने। 25 देखो, what kind of tariff policy was needed to protect domestic producer from foreign competition after independence? What type of tariff policy, किस टाइप की टैरिफ पॉलिसी की जरूरत पड़ती है डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स को? अब ये जो 25 से 48 करोगे ना, इसमें से तुम्हें 20 क्वेश्चन करने हैं। तो अगर तुम्हें कोई क्वेश्चन टफ लग रहा है, बहुत टफ लग रहा है, तो यू कैन स्किप। तो आप देख लो, आप देख लो कि जो भी आपको पेपर एक साथ मिलता है तो शायद आपको ज़्यादा बेहतर समझ आता है, बट कोई बात नहीं, और कोशिश करूंगा आगे मैं तुम्हें पहले भी पेपर प्रोवाइड कर सकूं, ट्राई करते हैं कैसे होगा। बट फिलहाल जो है आप देखो, अगर आपको टफ लग रहा है यू कैन स्किप। अगर आपको लग रहा है बहुत ज़्यादा टफ है और मुझे कुछ नहीं पता, मुझे तुक्का मारना है, मुझे ऐसा लग रहा है, तो आप छोड़ सकते हो ना, 4 क्वेश्चन छोड़ सकते हो अभी भी। What kind of tariff policy was needed to protect domestic producer from foreign competition? तो भैया देखो, अगर आपको कंपटीशन से बचाना है तो आपको import tariff, import duty high करना पड़ेगा और जो कोटा है, लिमिट जो है उसे कम करना पड़ेगा। कि आप बाहर से कम लिमिट मंगा सकते हो और इंपोर्ट ड्यूटी हाई। तो ये इसका जो सी ऑप्शन है 25 का, ये बिल्कुल करेक्ट है। Dash refer system in which foreign exchange rate is determined by the market forces and central bank influence the exchange rate through intervention. जो सेंट्रल बैंक है वो एक्सचेंज रेट को इन्फ्लुएंस करता है थ्रू इंटरवेंशन, तो इसे बोलते हैं क्या? आप सबको पता होगा क्लास है, manage floating rate of exchange है, यानी कि बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। Which one of the following statement is incorrect? पढ़ो और बताओ कि कौन सा स्टेटमेंट जो है इनमें से वो गलत है। Revenue receipt are regular in nature, revenue receipt regular nature का होता है, तो बिल्कुल सही है भैया, पहला तो सही है। दूसरा, there is no future obligation in return the amount in case of revenue receipt, बिल्कुल करेक्ट है, कोई लायबिलिटी नहीं बनती है। कैपिटल रिसीट इधर क्रिएट एसेट, बेटा कैपिटल रिसीट इधर रिड्यूस असेट और क्रिएट लायबिलिटी होगा, रिड्यूस असेट और क्रिएट लायबिलिटी होगा, उल्टा लिखा है, तो आप ढंग से पढ़ना क्लास, यहाँ पे बजट का क्वेश्चन है। और बोरोइंग को कैपिटल रिसीट जो है वो मानते हैं, तो डी तो सही है, तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो था वो सी था। Which tax is progressive in nature? कौन सा टैक्स प्रोग्रेसिव इन नेचर है, इनकम के बढ़ने के साथ साथ कौन सा ऐसा टैक्स है जो बढ़ता चला जाता है, बताओ क्लास। करेक्ट, यानी कि A, direct tax is progressive. मुझे कमेंट सेक्शन में हर एक बच्चे से 3 डायरेक्ट टैक्स और 3 इनडायरेक्ट टैक्स, ठीक है, यानी दो इनडायरेक्ट टैक्स, सॉरी दो इनडायरेक्ट टैक्स और 3 डायरेक्ट टैक्स के एग्जाम्पल मुझे बताओ क्लास, ताकि आप एग्जाम्पल से याद रखो कि कई बार पूछ लिया जाता है कौन सा इसमें से एग्जाम्पल नहीं है डायरेक्ट टैक्स का या कौन सा है। प्रिवेंटिव मेडिसिन किसे कहते हैं, क्यूरेटिव मेडिसिन किसे कहते हैं और सोशल मेडिसिन किसे कहते हैं, बताओ।
प्रिवेंटिव, क्योरेटिव और सोशल मेडिसिन। तो प्रिवेंटिव मेडिसिन के अंदर आता है वैक्सीनेशन, कोरोना के काल में भी वैक्सीनेट करके आप प्रिवेंटिव कर सकते हो। क्यूरेटिव मेडिकल मतलब मेडिकल इंटरवेंशन और सोशल मेडिसिन मतलब spread of health literacy. Third का सी, तो आप देखो थर्ड का सी तो इन दोनों में है। फिर आप देखो क्लास सेकंड का ए, तो सेकंड का ए ए में ही है, तो पहले का फर्स्ट, एक सेकंड एक सेकंड, पहले का बी है ना, तो पहले का बी तो इसमें ही है, यार ए करेक्ट है क्लास, पहले का बी है सही है बिल्कुल, दूसरे का ए है बिल्कुल सही है, और तीसरे का सी है बिल्कुल सही है। तो ए ऑप्शन करेक्ट है क्लास 29 का बिल्कुल ठीक था आपका, ए ऑप्शन करेक्ट है। Dash and dash twin pillar of twin pillar of social sector reform. दो चीजें ऐसी हैं क्लास जो ट्विन पिलर है सोशल सेक्टर रिफॉर्म का, क्या? एजुकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर, एजुकेशन और हेल्थ, हेल्थ और इंफ्रास्ट्रक्चर, या हेल्थ एजुकेशन और पॉवर्टी। तो यार पॉवर्टी तो वैसे भी कभी नहीं होगा। C option, B option correct है, यानी कि एजुकेशन और हेल्थ ये दो चीज बहुत बड़े पिलर हैं। अगर आप समाज को डेवलप देखना चाहते हो, लोगों को देखना चाहते हो कि लोग तरक्की करें, लोग सेल्फ डिपेंडेंट हों, हमारा देश डेवलप बने, तो भैया एजुकेशन और हेल्थ पे काम करना पड़ेगा। और अब कोरोना के बाद तो पता है आपको हेल्थ कितना इंपॉर्टेंट हो गया है, अभी नया वेरिएंट भी आपको पता है धीरे धीरे फैल रहा है। Which of the following is not true about human capital? कौन सा इसमें से ट्रू नहीं है? Which of the following is not true, not true about human capital? तो पहला है depreciation in human capital can be reduced through continuous investment and education health, correct है। अगर आपके अंदर टैलेंट है तो आप इन्वेस्टमेंट करोगे तो आपके टैलेंट की वैल्यू बढ़ेगी ना कि कम होगी। टेंजिबल ह्यूमन कैपिटल बड़ा टेंजिबल नहीं इंटेंजिबल होता है, 31 का बी। It is inseparable, correct है class, is not perfectly mobile between country, ये भी ठीक है। तो बी ऑप्शन करेक्ट है क्लास, आपका टैलेंट मूव नहीं कर सकता, मजबूरी है कि भैया आपको अपने साथ ही रखना है, आपको देश के अंदर रहना है, आप किसी दूसरे को सर्व नहीं कर सकते। तो इसमें साफ साफ है कि इनटेंजिबल जो है वो होता है, यहाँ टेंजिबल लिखा है तो गलत है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है class, when did RT act, अगर आपने मेरी वीडियो सारी देखी होंगी तो बता पाओगे। राइट टू एजुकेशन एक्ट जो है वो कब आया क्लास? सही आंसर है क्लास 2005। तो सर्व शिक्षा अभियान अगर कोई मुझे कमेंट सेक्शन में बताएगा तो बेहतर होगा, अगर किसी को याद है सर्व शिक्षा अभियान कब आया था। X limited of Punjab, X जो है वो पंजाब का है, provide consultancy services to Y limited of Indore, which the following is true. तो पंजाब से इंदौर में इन्होंने सर्विसेज दी है, सेवाएं दी है, कंसल्टेंसी सर्विसेज दी है, तो बताओ ये क्लास जीएसटी क्या होगा। तो सबसे पहली बात, अगर एक्स ने, एक्स पंजाब का है तो जो रिसीवर है, रिसीवर है वो वाई कहाँ का क्लास, इंदौर का है, तो इंदौर एमपी में आता है, मध्य प्रदेश के अंदर, तो आईजीएसटी लगेगा, तो सीजीएसटी तो हटा दो, ये सीजीएसटी है, सीजीएसटी एसजीएसटी तो हटा दो क्लास है तो कोई मतलब ही नहीं है। आईजीएसटी जो चार्ज है वो पंजाब करेगा या एमपी, तो बता दूं क्लास की जीएसटी जो है वो एक डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स होता है, यानी कि जो जहां पे सर्विस को रिसीव करेगा वो स्टेट चार्ज करेगी, जो रिसीव करेगा सर्विसेज को, ना कि जो प्रोवाइड करेगा। तो इसका ए ऑप्शन करेक्ट है। When was NITI Aayog form class, NITI Aayog का फॉर्म हुआ, और यहाँ से ये भी ध्यान रखना कि फुल फॉर्म कहाँ पे है, हेड ऑफिस, फुल फॉर्म क्या है, हेड ऑफिस कहाँ पे है, दिल्ली में।
और चेयरमैन जो होते हैं इसके क्लास, अ, प्राइम, जो चेयरमैन है वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं। National institution of transforming India, national institution of transforming India. और कब आया क्लास? 2015, 1 जनवरी 2015, जिसने रिप्लेस किया किसको क्लास? प्लानिंग कमीशन को। Next, which of the following statement is true about disguised unemployment? Disguised unemployment को हिडन अनएम्प्लॉयमेंट भी कहते हैं। तो वीडियो पॉज करके आप आंसर देना स्टार्ट करो और बताओ आपको क्या लगता है कि कौन सा स्टेटमेंट इसमें से सही है। तो देखो, लार्ज एग्रीकल्चर सेक्टर में होता है, जितने लोग चाहिए उससे ज़्यादा लोग काम में एंगेज हैं, और दो सही है तो भैया ऑल ऑफ दिस, अगर दो सही है तो ऑल ऑफ दिस, दो पक्का पता आपको सही है, पर फिर भी पढ़ लिया करो। The total output does not fall even some workers are withdrawn, अगर कुछ वर्कर छोड़ के चले जाएं तो भी आपका टोटल आउटपुट फॉल नहीं होगा क्योंकि ऑलरेडी ज्यादा लोग काम कर रहे थे। इसे मैच करना है क्लास, आप इसे अगर मैच कर लो ताकि मैं आपको बता सकूं कि आपका सही है या गलत है। ऑप्शंस मैंने नहीं दिए इसके, यू हैव टू मैच, आप एक एक करके मैच करो वीडियो पॉज करके, फिर मैं आपको बताऊं कि आपका जो है वो सही है या गलत है। करो मैच। तो करेक्ट इसका है इन्वॉल्व फ्रूट एंड वेजिटेबल्स, इसको क्या बोलते हैं क्लास? हॉर्टिकल्चर। तो पहले का सी, अगर आपने पहले का सी लगाया है तो खुशी की बात है कि पहले का सी है तो सही है। ऑपरेशन फ्लड और व्हाइट रेवोल्यूशन किसके लिए था क्लास? डेयरी के लिए था। इन्वॉल्व यूज ऑफ कंप्यूटर मतलब IT, information technology. Catching fishing की बात है तो ये हो गया। और क्लास एनिमल को ब्रीड करते हैं तो दिस इज एनिमल हस्बेंड्री। तो इसका आप देखना क्लास कि अगर पहले का आपने सी लगाया है, दूसरे का डी लगाया है, तीसरे का ए, चौथे का ई और पांचवे का अगर आपने बी लगाया है तो आपका बिल्कुल करेक्ट है। तो आप टिक एक नंबर दे दो, मतलब एक क्वेश्चन सही चला गया आपका। डब्ल्यूटीओ स्टैब्लिश, डब्ल्यूटीओ किस ईयर में स्टैब्लिश हुआ है? WTO establish in year of dash and present there are dash country are member of WTO. तो डब्ल्यूटीओ जो है वो क्लास स्टैब्लिश हुआ है किस ईयर में और कितनी कंट्री है डब्ल्यूटीओ के अंदर? तो सही बात यह है कि जो डब्ल्यूटीओ स्टैब्लिश हुआ 1995 में हुआ है और डब्ल्यूटीओ के अंदर प्रेजेंटली 164 कंट्री है और वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म है, इसने गैट को प्रीसीड किया, यानी कि वन नाइनटीन नाइंटी फाइव डब्ल्यूटीओ आया और कंट्री जो प्रेजेंटली है वो इंडिया भी मेंबर है और 164 देश जो है उसके मेंबर है। Next, which of the following plays an important role in meeting the micro credit need in rural area? तो जो रूरल एरिया में माइक्रो क्रेडिट नीड होती है, जो छोटे मोटे पैसों की दिक्कत होती है, बेसिकली वो किससे पूरी की जाती है? Regional rural bank, NABARD, commercial bank या सेल्फ हेल्प ग्रुप। नाबार्ड की फुल फॉर्म और कब स्टैब्लिश हुआ था जरा फटाफट कमेंट में बताओ मुझे, क्योंकि कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है related question. Self help group is correct answer. और सेल्फ हेल्प ग्रुप की वजह से जो है वो, अ, एक तरीके से आप कह सकते हो कि जो गांव में महिलाएं हैं वो एक तो डिपेंड होने, इंडिपेंडेंट होने लगी, और जो छोटी मोटी फाइनेंशियल नीड है कंजप्शन पर्पज से वो पूरा होने लगा। वही जो the following are the Prashant Chandra Mahalanobis की अगर हम बात करें, जिनका हमने सेकंड डेमोग्राफिक ट्रांजिशन में इनका हमने जो थियोरी है, जो मॉडल है, वो सेकंड डेमोग्राफिक ट्रांजिशन में हमने लिया था। और साथ में आपको ये भी बताना है कि इनमें से कौन सा उनके लिए सही है। तो आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन प्लानिंग भी कहते हैं उनको, उन्होंने जनसंख्या भी बनाया है class, establish Indian statistical institute, यानी कि डी ऑप्शन करेक्ट है। सो 39 का डी ऑप्शन करेक्ट है। सेकंड डेमोग्राफिक ट्रांजिशन में हमने इनकी, अ, इनका मॉडल लिया था। Equity is a goal of planning aims to achieve the following. Equity से हम क्या अचीव करते हैं? Reducing income equal economic inequality, curbing concentration of economic power, uplifting the weaker section of society. तो देखो पहला जो है इनइक्वालिटी कम करना है, सही है बिल्कुल, वीकर सेक्शन को उठाना ये भी सही है, और जो इकोनॉमिक पावर कुछ लोगों के हाथ में है उनको भी क्लास खत्म करके सबको देना है, सबके पास पावर होनी चाहिए, सबके पास राइट टू फ्रीडम होना चाहिए। तो 40 क्वेश्चन का डी ऑप्शन करेक्ट है, यानी कि इक्विटी का मतलब ये सारी चीजें होती हैं। मुद्रा बैंक, मुद्रा बैंक जो है वो क्लास बताओ कि, अ, credit need which of the following. तो मुद्रा बैंक जो है वो किन की क्रेडिट नीड को पूरा करता है? तो आप लोग क्लास फटाफट जरा इस क्वेश्चन का आंसर बताओ, एबीसीडी में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, बताओ क्लास कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो सही आंसर है class micro and small and medium enterprises, छोटी छोटी कंपनियां होती हैं क्लास, उनको ये क्रेडिट फैसिलिटी देता है। तो 41 क्वेश्चन का क्लास जो ऑप्शन बी करेक्ट है। मुद्रा की फुल फॉर्म क्या होता है क्लास? माइक्रो यूनिट्स। लिखो क्लास, मुद्रा की फुल फॉर्म जो है वो micro units development and refinance agency. मैं भी पूछ ले, कम चांस है, बट अगर मैं भी पूछ ले तो आपको मुद्रा की जो फुल फॉर्म है वो आपको पता होना चाहिए। मुद्रा लोन होता है ये, तो जो छोटी मोटी कंपनियां है ना उनको बेसिकली फाइनेंशियल हेल्प देने के लिए क्लास होता है, ठीक है। तो 41 क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट आते हैं क्लास 42 क्वेश्चन पे। Date of the implement of implementation of GST and demonetisation. तो जीएसटी कब आया क्लास? 2017 में 1 जुलाई सीए डे को। और जो डीमोनेटाइजेशन है वो क्लास कब आया? 8 नवंबर 2016। तो 1 जुलाई 17, 8 नवंबर 16, सौ 42 का ऑप्शन भी करेक्ट है। ये क्विक Revision है आपके पूरे के पूरे सिलेबस का क्वेश्चंस के थ्रू, ताकि आपका कंप्लीट Revision हो जाए। आपको 48 में से ही 20 करने थे, है ना, 48 तक पहुंच के आपको 20 ही करने, 24 से 48 के बीच। तो कोई क्वेश्चन टफ लगे, मुश्किल लगे तो आप छोड़ सकते हो और वीडियो पॉज करके आंसर देना है। Which is the following was not aim of demonetisation. इनमें से कौन सा डीमोनेटाइजेशन का एम नहीं था? सरकार का कोई ऐसा मोटो नहीं था डीमोनेटाइजेशन करने के लिए। रिड्यूसिंग करप्शन बिल्कुल मोटो था। डिजिटल इकोनॉमी लेके आना ये भी मोटो था। टैक्स बेस को बढ़ाना थ्रू फॉर्मल इकोनॉमी ये भी था। Increase in volume of cash transaction, यार ये तो उल्टा हो गया ना, कैश ट्रांजेक्शन को कम करने का मोटो था, ना कि कैश ट्रांजेक्शन को बढ़ाने का। 43 का डी।
44, Which of the following statement is not true in respect of devaluation of currency? Which of the following statement is not true? कौन सा सही नहीं है in respect of devaluation of currency? तो more rupee are required to buy a unit of foreign currency, तो ये बिल्कुल सही है class. Import are likely to rise, भैया डीवैल्यूएशन किया था ताकि एक्सपोर्ट बढ़े ना कि इंपोर्ट बढ़े, तो इनफ्लो होगा, एक्सपोर्ट बढ़ेगा तो इनफ्लो होगा फॉरेन करेंसी का। तो 44 का बी ऑप्शन जो है वो ट्रू है, यानी कि देखो अगर सी तो आपको पक्का पता है कि सही है और इट में रिजल्ट एक्सपोर्ट बढ़ेगा तो फॉरेन करेंसी का इनफ्लो भी होगा, तो ये सही है, तो ये भी सही है, पहला तो सही है ही, और तो ऑप्शन कौन सा गलत है, बी ऑप्शन जो है वो गलत है, नॉट ट्रू है। What is the cause of relative poverty? Poverty absolute और रिलेटिव, तो कौन सा रिलेटिव पॉवर्टी का कारण है? Lack of employees employment opportunity, employment opportunity की कमी, ये तो नहीं है। इनइक्वलिटी ऑफ इनकम की वजह से, जब आप किसी को जो आपको एम्प्लॉय अपॉर्चुनिटी कम है, इसका मतलब आप रिलेटिव पुअर नहीं एब्सोल्यूट पुअर हो, गरीब हो, एब्सोल्यूट पुअर आप। लेकिन अगर आप किसी से कंपेयर करते हो तो यानी उसकी इनकम ज्यादा है, इनइक्वलिटी ऑफ इनकम है उसकी बहुत ज्यादा है, आपकी इनकम बहुत कम है, इस वजह से डिफरेंस आ रहा है। तो क्लास इस चीज को बोलते हैं इनइक्वलिटी ऑफ इनकम, जिसकी वजह से होता है relative poverty. Which of the following program has been restructured as a national rural livelihood mission? पहले भी बताया एनआरएलएम किसको कहते हैं, किसको बदलकर एनआरएलएम कर दिया गया, रिस्ट्रक्चर किया। इनमें से कौन सा पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम है जिसको रिस्ट्रक्चर किया गया है? तो सही आंसर है स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, 46 का A. The people who continue move and up, move above and below, continue गरीबी रेखा से ऊपर जाते हैं और कंटिन्यू गरीबी रेखा से ऊपर नीचे ऊपर नीचे होते रहते हैं, तो क्या बोलेंगे? Chronic, non poor, churning poor और ओकेजनली पुअर। तो बड़ा उसे बोलेंगे चर्निंग पुअर, क्योंकि क्रॉनिक तो बहुत ज़्यादातर वो गरीबी रेखा के नीचे ही रहते हैं। तो यहाँ continue move and down, up and down, कभी ऊपर गरीबी रेखा से कभी नीचे, तो सही आंसर क्लास क्या होगा इसका? Churning poor. Government has assured the farmers some minimum income. Government farmers को अश्योर्ड करती है कि उन्हें एक मिनिमम इनकम मिले, मिनिमम इनकम मिले from the sale of, sale of their crop. तो इसके लिए वो इंट्रोड्यूस करते हैं। तो क्या वो इंट्रोड्यूस करेंगे? तो इसके लिए वो क्या इंट्रोड्यूस करते हैं क्लास, ताकि गरीबों की, किसानों की इनकम जो है वो स्टेबल रहे, जिसके लिए उन्होंने इंट्रोड्यूस किया क्या? Warehousing facility, minimum support price, cooperative agriculture marketing society और रेगुलेटेड मार्केट। तो सही आंसर है क्लास एमएसपी, यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस। 48 का बी ऑप्शन करेक्ट है। एमएसपी बिल्कुल ट्रू है, बिल्कुल करेक्ट है, 48 का बी। तो आई होप कि आपने अच्छा स्कोर किया होगा। अभी जो 48 तक में आपको जो क्वेश्चन करने थे वो सिर्फ 20 करने थे, तो यानी कि मेरे हिसाब से यार 4 ठीक है, 48 में आप 4 छोड़ रहे हो तो कहीं ना कहीं ठीक है। आप लगभग 8 क्वेश्चन, कितने पे, 8 3 24, तो यानी कि लगभग 6-7 क्वेश्चन पे, 6 क्वेश्चन पे आप एक क्वेश्चन छोड़ सकते हो, तो इट्स गुड, कोई इसमें बुराई तो है नहीं, अच्छा है। तो लास्ट के जो सेक्शन सी है इसमें आपको 10 क्वेश्चन दिए गए हैं 12 में से, 12 में से आपको एनी 10 करने हैं, बस आप कोई भी 10 कर लेना 12 में से, ठीक है।
तो यहाँ पे एक क्लास लिखा हुआ identify the incorrect statement from the following, case भी है आगे, इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपको फाइंड आउट करना है। तो चलो पढ़ो और बताओ कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। Diversification agriculture provides sustainable development, livelihood in rural population. Diversification include change in cropping pattern, shift of workforce from agriculture to allied activity like non-agriculture activity like horticulture, like, um, dairy, like class आपका हनी बी के लिए प्रोडक्शन करना, हनी बी प्रोडक्शन करना, या फिर आपके हेलो पोल्ट्री है, ये सब चीज़ें, फिशरी है। Objective of investment in new agriculture revenue, non farm activity, increase the financial risk for the rural population. सारी बात ठीक है बेटा, लेकिन अगर हम लोग अदर चीज़ें करेंगे तो ये फाइनेंशियल रिस्क को इंक्रीज ना करके डिक्रीज करेगा, तो सी ऑप्शन गलत है। सी ऑप्शन बिल्कुल, बिल्कुल यहाँ पे लिखा है इनकरेक्ट स्टेटमेंट। डाइवर्सिफिकेशन जो है उससे बेरोजगारी कम हो जाती है, तो डी ऑप्शन ठीक है, सी गलत था। डिस्ट्रेस सेल का मतलब क्या है, जब किसानों को अर्जेंटली पैसों की जरूरत पड़ती है तो मजबूरी में वो अपना सारा अनाज सस्ते दाम में बेच देते हैं। तो वीडियो पॉज करके आपने आंसर दे दिया होगा अब तक। Sale of poverty property to repay loans या sale of crop directly to the consumer, selling crops at minimum support price fixed by the government, selling of crop by farmers at very low price to meet urgent cash need, selling of crop by farmers at very low price to urgent minimum cash need. तो ये सही है क्लास। तो यहाँ पे जो अर्जेंट चाहिए होता है क्लास, अर्जेंट कैश नीड, उसके लिए ये लोग क्या करते हैं, फसल को बेच देते हैं, इसको बोलते हैं distress sale. Next, which of the following infra in, uh, investments in, instrument of the government does not aim to provide agriculture marketing system? तो agriculture marketing system कौन सा नहीं है? Distribution of food grain at subsidized rate to poor, assurance of minimum support price for agriculture product, providing cheap credit farmers for expenditure incurred on production, maintenance of buffer stock. तो बेटा देखो ये तो तीनों एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर आता है ना, ये तीनों चीजें, लेकिन जो ये, ये है ये रूरल क्रेडिट के अंदर आता है, C option, providing cheap credit. तो यार चीप क्रेडिट प्रोवाइड करना एग्रीकल्चर मार्केटिंग के अंदर नहीं, एग्रीकल्चर मार्केटिंग के अंदर तो अनाज लेकर उसे ग्रेडिंग करना, प्रोसेस करना, ट्रांसपोर्ट करना, स्टोरेज करना और बेचना होता है एग्रीकल्चर मार्केटिंग में। 52, expenditure on subsidies are considered as a revenue expenditure of the government. क्या expenditure on subsidies revenue expenditure consider किया जाता है? Exactly. Subsidies are provide to poor people to reduce the inequality of income. तो सब्सिडी दी जाती है गरीब लोगों को ताकि इनकम इनइक्वालिटी कम की जाए। तो बिल्कुल सही है क्लास, ए और बी दोनों ट्रू है, लेकिन ये कहीं इसका रीजन लग रहा है आपको? दोनों स्टेटमेंट आपस में एक सही बात कह रहे हैं लेकिन रीजन नहीं है, तो बी ऑप्शन करेक्ट है जहां both A and R true है, but R is not the correct explanation of A. तो आर जो है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन ए का नहीं है। 53, public distribution system is comprise of, public distribution system किसे कहते हैं? फेयर प्राइस शॉप को, बफर स्टॉक को, मंडी सिस्टम को या बोथ? बताओ। Public distribution system is comprise of, तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम हम किसे कहते हैं क्लास? तो सही आंसर है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम मतलब क्या होता है? बफर और फेयर प्राइस दोनों, दोनों होता है क्लास, डी ऑप्शन करेक्ट है। फेयर प्राइस शॉप और बफर स्टॉक दोनों को पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम कहते हैं, यानी कि पीडीएस इसी के अंदर आता है।
54, 55 ये दो क्वेश्चन ऐसे हैं क्लास जिसमें आपको एक नंबर दिया गया है, डाटा दिया गया है, तो आप एक बार क्वेश्चन को पहले पढ़ो और फिर मैं तुम्हें क्वेश्चन दिखा के इसका सॉल्व कराता हूँ। आप एक बार क्वेश्चन को पढ़ लो, देख लो, हो सके तो वीडियो पॉज करके कॉपी में नोट कर लें, गलती ना हो। रिक्वेस्ट है आप इसे वीडियो पॉज करके कॉपी में नोट करो, वीडियो पॉज करो, इसे कॉपी में नोट करो और चौवन पचपन का आंसर आपने देना है। तो मैं दिखाता हूँ क्लास क्या है question number 54। Which the following statement is true. Video pause करो और बताओ कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है। Capital expenditure fall by 33.33%, capital expenditure fall by 25%, tax revenue fall by 20%, the actual budget shows a surplus budget. Actual budget, ये जो एक्चुअल बजट है एक सरप्लस बजट है। तो अगर मैं देखूं यहाँ पे इस क्वेश्चन में तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कैपिटल एक्सपेंडिचर दोनों मिला के एक्चुअल में, एक्चुअल में दोनों मिला के हो गया 500 और रिसीट जो है वो 400, टोटल रिसीट जो है वो 100 है। तो यार टोटल रिसीट अगर 100 है, टोटल रिसीट जो है अगर वो 400 है और एक्सपेंडिचर 500 है तो बजट डेफिशिट बजट हुआ ना, सरप्लस तो हुआ नहीं, तो बजट डेफिशिट बजट है, तो यानी ये तो गलत हो गया, यानी कि ये बिल्कुल गलत हो गया। और कैपिटल एक्सपेंडिचर फॉल बाई, अब देखते हैं जरा यहाँ पे कैपिटल एक्सपेंडिचर जो था पहले 400 था फिर 300 हो गया, तो कितना घटा 100, और आपको डिवाइड किससे देना, एस्टिमेटेड से, जो आपने पहले अज्यूम किया था 400 इंटू हंड्रेड। भैया पहले था आपका सोच रहे थे 400, बेस 400 था, हुआ 300, तो घटा कितने से, इसका मतलब 25%। पहले आपने सोचा था कि 400 होगा पर हुआ कितना 300, तो घटा कितने से 25% से। तो यानी ये स्टेटमेंट ठीक है, यानी कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है वो 25% से घट गया, तो इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई गलती नहीं है, B option is correct. 55, estimate revenue expenditure is dash of total expenditure in the economy. Total estimated, मतलब ये एस्टिमेटेड पूछ रहा है, estimated revenue expenditure total expenditure का कितना परसेंटेज होगा। एस्टिमेटेड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो है वो टोटल एक्सपेंडिचर का कितना परसेंट होगा। तो मैं देखता हूं टोटल एक्सपेंडिचर कितना है 550 और रेवेन्यू कितना है क्लास 150। एस्टिमेटेड का लेना है, टोटल एक्सपेंडिचर है 550, ये है 150 इंटू हंड्रेड टोटल एक्सपेंडिचर, और ये क्या था क्लास रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, और ये दोनों एस्टिमेटेड ईयर का लेना है, मतलब जो आप ईयर सोच रहे थे ना उस ईयर का लेना है। तो 150 अपॉन आएगा 550 इंटू हंड्रेड, 27.27%, सही आंसर आया 27.27%। सो बी ऑप्शन करेक्ट है। तो इस तरीके से क्लास देखो, सीबीएसई के सैंपल पेपर में भी क्वेश्चन था, बट उसका कुछ क्वेश्चन सही से दिखाया नहीं था उन्होंने, बट मैंने आपको एक एग्जांपल लेकर बता दिया कि यार इस इस तरीके से आपको डाटा इंटरप्रिटेशन कहते हैं, इसे डीआई, डीआई के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। चलो अभी यहाँ पे क्लास एक पैराग्राफ है मेरे साथ, अगर आपको सही से नहीं दिख रहा है तो मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूँ, तुम अच्छे से पढ़ लेना और उसके बाद तुम मुझे बताना कि क्वेश्चन होगा क्या। Read the following paragraph and give the answer 56 to 50 60, ठीक है, क्या क्या है ढंग से पढ़ते हैं।
ऑन द जॉब ट्रेनिंग को ओजेटी बोलते हैं, OJT on the job training short में। In is a hands on method of teaching skills. ये टीचिंग स्किल्स, नॉलेज और कॉम्पिटेंसीज जो वर्कर की जरूरत होती है उसे बढ़ाने में मदद करता है। एम्प्लॉय लर्न करते हैं in an environment where they need practice and knowledge skills obtaining during the training. Training में जो भी उन्होंने कुछ सीखा है उसे रियल लाइफ में अप्लाई करने का मतलब ही क्या होता है class, on the job training. Indian software industry has been showing a impressive record over the past decade. पिछले 10 सालों में देखा गया है कि जो इंडिया का इन, वो, सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री है वो बहुत नए नए सॉफ्टवेयर बना रहा है इसकी ट्रेनिंग के लिए। एंटरप्रेन्योर्स क्लास यानी कि एंटरप्रेन्योर्स या आप कह लो class bureaucrats, politicians are now advancing views about how India can transform itself into a knowledge based economy by using the information technology. कि आईटी को यूज करके किस तरीके से ह्यूमन कैपिटल को हम बढ़ा सकते हैं, ह्यूमन कैपिटल की स्ट्रेंथ को बढ़ा सकते हैं, नॉलेज बढ़ा सकते हैं। There have been some instance in villages using email. गांव के लोग ईमेल यूज करते हैं class, which are class cited as example of such transformation. क्या यार गांव के लोग भी आजकल ईमेल यूज करते हैं, पहले लोग ईमेल यूज करना जानते नहीं थे। लाइकिंग ई गवर्नेंस, और ई गवर्नेंस सरकार भी चीजों को ऑनलाइन लेके आ रही है, सरकार की फैसिलिटी आपको ऑनलाइन मिल जाती है, ऑनलाइन आप एफआईआर भी करा सकते हो, ऑनलाइन क्लास आप बहुत सारी चीजों का आवेदन भी दे सकते हो। As the way of future, the value of IT, IT, uh, depend greatly on existing the level of economic development. अगर आप चाहते हो कि इकोनॉमी हमारी डेवलप हो तो आईटी सेक्टर पे भी आपको डेवलपमेंट का काम करना पड़ेगा। अब इस बेसिस पे आपको 5 क्वेश्चन का आंसर देना है, 56 से लेकर आपको देना है क्लास आंसर 60 तक, और इसके साथ हमारा आज का टेस्ट समाप्त हो जाएगा। आई होप आप एंड तक देख रहे हो और मुझे जरूर बताओगे कि आपका कितना स्कोर आया। Training is must for human development along with educational, educational health. Training जो है वो बहुत मस्ट है, हेल्थ और एजुकेशन के साथ ट्रेनिंग की भी जरूरत है। एग्जैक्टली स्टेटमेंट में बिल्कुल कोई गलती नहीं है। ट्रेनिंग इंक्रीज करता है productivity and keep the human resource proactive, तो ये भी बिल्कुल क्लास करेक्ट है। और ये क्या रहा है, ट्रेनिंग की जरूरत क्यों है क्लास, ट्रेनिंग क्यों ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए जरूरत है, क्योंकि वो क्लास कहीं ना कहीं आपकी, अ, प्रोडक्टिविटी को बढ़ाता है, आपको प्रोएक्टिव बनाता है। तो 56 का ए ऑप्शन करेक्ट है, बिल्कुल ट्रू रीजन है, तो 56 का ए ऑप्शन करेक्ट है। 57 on the job training hands on method of teaching skills and knowledge, बिल्कुल करेक्ट है class. On the job training जो है वो टीचिंग है स्किल्स और नॉलेज को सिखाना। और agriculture yield can be increase through training in farmer through modern farming method. तो अगर हम मॉडर्न फार्मिंग मेथड अगर हम सिखाएंगे एग्रीकल्चर सेक्टर में किसानों को, तो उससे आउटपुट पैदावार बढ़ेगी। तो बिल्कुल सही है class, both statement is true. C option correct है कि दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल ट्रू है। पॉज करो वीडियो और बताओ, देखते ही वीडियो डिस्प्ले होते ही ना पॉज कर लिया करो, मैं हट जाता हूं तभी स्क्रीन से, ताकि आपके पास समय रहे, आप पॉज करके आराम से देख के आंसर बताओ, ताकि टाइम हम लोगों का बचे।
Which of the following uh, are advantage and information of technology in human development? Which of the following are the advantage or information? तो क्लास कौन कौन सा ये class it helps in make inform choice, it enhance productivity, it helps in government. तो सारी चीज़ें चाहिए क्लास, यानी कि अगर हम आईटी सेक्टर को डेवलप करें, ह्यूमन हमारा ह्यूमन डेवलपमेंट हो, तो इससे सारे फायदे होंगे। Which of the following ways IT can help in transforming the rural area? तो किस तरीके से रूरल एरिया में आईटी की मदद से हम इसको ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, बताओ। ई गवर्नेंस, ईमेल, अभी आपने पढ़ा था ना क्लास कि गांव के लोग ईमेल यूज कर रहे हैं और सरकार ई गवर्नेंस, यानी दोनों सी ऑप्शन करेक्ट है, बोथ ए एंड बी, यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट है, बोथ ए एंड बी से आप इसको ठीक कर सकते हो। रूरल एरिया में भी क्लास आप ट्रांसफॉर्मेशन लेके आ सकते हो। हमारे क्लास आखिरी question, who among the following advocates are advocates to transform the India into knowledge hub? तो कौन इसमें से एक स्टेप उठा रहा है इंडिया को नॉलेज हब में कन्वर्ट करने के लिए? अभी हमने पढ़ा था क्लास में, दिखाता हूँ आपको, तीनों नाम था, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये रहा, यहाँ पे लिखा हुआ है एंटरप्रेन्योर्स, ब्यूरोक्रेट्स और पॉलिटिशियंस, ये सारी चीजें। तो डी ऑप्शन करेक्ट है, एंटरप्रेन्योर्स या पॉलिटिशियंस कह लो या ब्यूरोक्रेट्स कह लो, ठीक है, आईएएस आईपीएस अधिकारी वगैरह और नेता और क्लास जो बिजनेसमैन है। तो इसके साथ हमारा क्लास, हमारा 60 का 60 हमने क्वेश्चन बना लिया। आप सबसे रिक्वेस्ट है जरूर मुझे बताना कि आपने पहले 24 में से जो क्वेश्चन किए हैं line by line, line by line, जो बीच में छोड़ दिया उसको आपने छोड़ दिया, खाली छोड़ दिया होगा, line by line, line by line आपने जो क्वेश्चन किए उसमें 20 करने थे, फिर अगले 24 में से आपको 20 करने थे, फिर अगले 12 में से आपको 10 करने थे। तो इस हिसाब से, इस हिसाब से आपके 50 क्वेश्चंस आपने किए। तो आप देखना कि 50 क्वेश्चन से कितने सही हैं, और जितने भी क्वेश्चंस मानो सही हैं 40, तो 0.8 से मल्टीप्लाई कर देना, 0.8 से जितने भी क्वेश्चन, मान लो 50 के 50 क्वेश्चन सही हैं, या अगर जिसके 49 क्वेश्चन भी सही है ना, उसके भी उतने ही नंबर आएंगे जितने क्लास 50 क्वेश्चन सही है उनके आएंगे। 50 इंटू जीरो पॉइंट एट उसका 40 आएगा, और 49 इंटू जीरो पॉइंट एट करोगे तो भी कितना क्लास आता है, 49 को अगर आप 0.8 से मल्टीप्लाई करोगे तो 39.2 आएगा। तो ये भी क्लास जो है वो बिल्कुल करेक्ट है, तब भी ये 40 ही कहलाएगा, ठीक है। 39.2 आ रहा है तो इसका मतलब अभी भी ये 40 ही कहलाएगा, यानी किसी बच्चे का अगर एक क्वेश्चन भी गलत चला गया तो भी उसके 40 में से 40 नंबर लाने की पूरी संभावना है। तो मुझे बताना क्लास की एक क्विक Revision आपका हुआ कि नहीं। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर देना। ऐसे ही अकाउंट्स इको बीएसटी का पूरा syllabus, MCQ test, revision, practice paper, case study, इन सब के लिए क्लास चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाओ। वन खत्म हो जाएगा टर्म की जीप भर के तैयारी करें क्लास, बिल्कुल शुरू से फर्स्ट डेट से ही सपोर्ट दिखाओ, प्यार दिखाओ, क्लास शेयर करो सारे दोस्तों को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और आई होप मुझे कॉमेंट करके बताओगे आप में से किसके कितने नंबर आए।